Hello friends, welcome to AJEET STUDY CENTRE. तो आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी व्याकरण में विराम चिन्ह यानी कि पंक्चुएशन मार्क्स को सीखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि विराम चिन्ह क्या होता है, इसका परिभाषा क्या है। तो देखिए, परिभाषा है कि विराम का अर्थ रुकना अथवा विश्राम लेना है। विराम का अर्थ होता है रुकना या तो विश्राम लेना। तो विराम को बताने वाले के लिए जिस चिन्हों का प्रयोग करते हैं उन्हें विराम चिन्ह यानी कि पंक्चुएशन मार्क्स कहते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि कोई भी वाक्य जब हम लिखते हैं तो उसको हम हमेशा लिखते ही नहीं चले जाते हैं, कहीं-कहीं रुकना पड़ता है यानी कि विश्राम लेना पड़ता है। तो विश्राम लेने के लिए जिन चिन्हों का हम प्रयोग करते हैं उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। तो देखिए विराम चिन्ह का प्रकार, तो यहाँ पर हम लोग छह विराम चिन्ह का प्रकार के बारे में जानेंगे। पहला है पूर्ण विराम। तो पूर्ण विराम का सिंबल चिन्ह ऐसा होता है, देख लीजिए। दूसरा में है प्रश्न सूचक चिन्ह, question mark है। आगे है विस्मयादिबोधक चिन्ह, विस्मयादिबोधक चिन्ह एक्सक्लेमेटरी सिंबल ऐसा होता है, यानी कि पूर्ण विराम लिख करके और नीचे एक बिंदु देते हैं। फिर है अल्प विराम, ऐसा होता है। आगे है उद्धरण चिन्ह, देखिए ये है डबल inverted comma, और फिर है योजक चिन्ह, ये ऐसा होता है। ठीक है, चलिए अब हम लोग जानते हैं कि विराम चिन्ह का प्रयोग जो है हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं। देखिए पहला है पूर्ण विराम। तो पूर्ण विराम का प्रयोग हम कहाँ करेंगे, तो वाक्य पूरा होने पर लगाया जाता है। जब हम कोई भी वाक्य को लिख रहे हों और जब वो वाक्य पूरा हो जाता है तब हम लोग पूर्ण विराम का प्रयोग करते हैं। जैसे कि हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं, मैं प्रतिदिन विद्यालय जाता हूँ, मैं प्रतिदिन विद्यालय जाता हूँ, ये जो सेंटेंस है, ये जो वाक्य है वो कंप्लीट हो गया, पूरा हो गया, इसीलिए यहाँ पर लगा दिए पूर्ण विराम। दूसरा एग्जाम्पल है माता जी ने खाना बना लिया। तो माता जी ने खाना बना लिया, वाक्य पूरा हो गया, तो यहाँ पर लगा दिए पूर्ण विराम। अब हम जानते हैं प्रश्न सूचक के बारे में। तो इसका प्रयोग हम कहाँ करते हैं, तो प्रश्न पूछते समय। तो जब कभी भी क्वेश्चन अराइज होता है, जब प्रश्न पूछा जाता है, तब हम लोग प्रश्न सूचक यानी कि question mark का प्रयोग करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल है कि आपको आज कहाँ जाना है, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आपको आज कहाँ जाना है, तो यहाँ पर कहाँ शब्द आ गया, क्वेश्चन अराइज हो गया, तो इसीलिए यहाँ पर लगेगा प्रश्न सूचक चिन्ह। फिर है तुम किस विद्यालय में पढ़ती हो, तो यहाँ पर देखिए प्रश्न पूछा गया, तो यहाँ पर भी question mark लग गया।
अगला है तीसरा में विस्मयादि बोधक चिन्ह। तो विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग कहाँ पर करेंगे? तो देखिए जैसे कि हर्ष, हर्ष का मतलब होता है खुशी, आनंद, शोक, आश्चर्य व घृणा के लिए। तो जिस वाक्य में हम लोग हर्ष, शोक, आश्चर्य एवं घृणा शब्द का प्रयोग अगर हम करते हैं तो वहाँ पर हम लोग लगाते हैं विस्मयादि बोधक चिन्ह। जैसे कि देखिए एग्जाम्पल है, वाह कितना सुंदर बगीचा है। तो यहाँ पर देखिए वाह एक ऐसा शब्द है, इस शब्द से यहाँ पर हम हर्ष व्यक्त कर रहे हैं, खुशी व्यक्त कर रहे हैं कि बगीचा जो है वो बहुत सुंदर है, कितना सुंदर बगीचा है। तो आश्चर्य भी यहाँ पर हो रहा है कि वाह बहुत सुंदर बगीचा है। ठीक है, तो यहाँ पर वाह जो शब्द है तो इसमें हम लोग लगाएंगे विस्मयादि बोधक चिन्ह। सेकेंड है हाय मैं लुट गया। तो यहाँ पर देखिए शोक व्यक्त किया जा रहा है कि हाय मैं लुट गया, तो हाय शब्द के बाद विस्मयादि बोधक चिन्ह लगेगा। नेक्स्ट है अल्प विराम। अल्प विराम को कहाँ लगाएंगे? तो बोलते पढ़ते समय जब हम थोड़ी देर के लिए रुकते हैं, तो जब हम थोड़ी देर के लिए जब हम कोई भी वाक्य पढ़ रहे हों और जब थोड़ा समय के लिए जब रुकते हैं तो वहाँ पर हम लोग लगाते हैं अल्प विराम। जैसे कि माँ ने रसगुल्ले, जलेबियाँ और हलवा बनाया। तो माँ ने तीन चीज़ें बनाई, रसगुल्ले, जलेबियाँ और हलवा। तो यहाँ पर रसगुल्ले के बाद क्या है कि थोड़ा देर के लिए हम लोग रुके, ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर लग गया comma यानी कि अल्प विराम। दूसरा एग्जाम्पल है राधिका, दिनेश और महेश बगीचे में घूम रहे हैं। तो यहाँ पर भी पढ़ते समय राधिका के बाद थोड़ा देर के लिए रुके तो यहाँ पर भी लग गया अल्प विराम। नेक्स्ट है उद्धरण चिन्ह। तो उद्धरण चिन्ह कहाँ लगाएंगे? किसी की बात को जैसा का तैसा लिखने में प्रयोग, यानी कि जब किसी का वाक्यांश है जो उन्होंने दिया हो तब उनके बात को जब हम लिखेंगे तो उद्धरण चिन्ह का प्रयोग करेंगे। जैसे कि शिक्षिका ने कहा, यहाँ पर ने होगा, शिक्षिका ने कहा कल विद्यालय बंद है। तो किसने कहा? तो शिक्षिका ने कहा। तो ये शिक्षिका का कहा हुआ बात है, उनका वाक्यांश है कि कल विद्यालय बंद है। तो किसके द्वारा कहा गया? शिक्षिका के द्वारा कहा गया। तो ये कल विद्यालय बंद है ये बात कहा गया, तो कल विद्यालय बंद है को डबल inverted commas में रखेंगे।
नेक्स्ट है कि नेहरू जी ने कहा था। नेहरू जी ने क्या कहा था? तो ये नेहरू जी का वाक्यांश है कि बच्चे बड़े भोले होते हैं, बच्चे बड़े भोले होते हैं, नेहरू जी ने कहा था। तो बच्चे बड़े भोले होते हैं को इन्वर्टेड कोमा क्लोज करेंगे, यानी कि उद्धरण चिन्ह का प्रयोग करेंगे। अगला है योजक चिन्ह। तो दो शब्द को जोड़कर लिखने के लिए, तो जब हम लोग दो शब्द को जोड़कर लिखते हैं तो वहाँ पर योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। जैसे कि जल्दी जल्दी घर चलो, तो यहाँ पर जल्दी जल्दी ये दोनों शब्द जो है एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर योजक चिन्ह का प्रयोग होगा। फिर है भूखा प्यासा बच्चा रोने लगा, तो भूखा प्यासा दोनों के बीच में होगा योजक चिन्ह, क्योंकि ये जो दोनों शब्द है भूखा प्यासा एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। तो फ्रेंड्स ये था विराम चिन्ह का परिभाषा और विराम चिन्हों का प्रयोग कहाँ-कहाँ करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी Subscribe करें। धन्यवाद।